मेरा बचपन बहुत मुफलिसी में गुजरा है, बहुत परेशानियों से मैंने अपने बचपन को गुजारा है। जब भी मैं इन तंग गलियों में से गुजरता हूँ तो मुझे हमेशा वो बचपन याद आता है, मुझे वो अपने जीवन के पल याद आते हैं कि कैसे मैं इन तंग गलियों में से गुजरा। लेकिन मुझे एक बात और एहसास होती है कि अगर ये तंग गलियां ना होती तो शायद जो मैं आज हूँ वो हो नहीं पाता। पापा एक छोटा सा जॉब करते थे, बहुत कम उनकी सैलरीज थी। उसका परिणाम ये था कि घर में इनकम्स बहुत कम आती थी, तो बड़ी मुश्किल से मेरा ग्रेजुएशन हुआ। पढ़ाई के साथ साथ जब मैंने कंपटीशन की तैयारी की तो अचानक से मुझे जॉब्स मिलने शुरू हुए। मेरा पहला जॉब लगा सी आर पी एफ में सब इंस्पेक्टर के पोस्ट पर। ये बातें हैं वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी की। वहाँ मैंने जॉब किया करीब दो साल आठ नौ महीने के बीच में, और उसके बाद मैं आ गया घर वापस। मैंने पढ़ाई की और मेरा दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन हो गया। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि क्या वाकई मैंने इतनी पढ़ाई कर ली थी जो मुझे इतने अच्छे जॉब्स मिले। लेकिन मज़ेदार बात दूसरी भी है कि मैंने उस जॉब को भी नहीं किया और तिरानवे में मेरा सिलेक्शन हुआ कस्टम्स डिपार्टमेंट में। कस्टम वाला जॉब मुझे इसलिए ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि वो मेरे घर में ही था, मेरठ के मेरठ में ही था, तो मैंने उसको कंटिन्यू किया। लेकिन इसी बीच में फिर मेरी शादी हो गई। अब शादी के बाद बच्चे तो जिम्मेदारियां बढ़ी और अल्टीमेटली एक बात समझ में आ गई मुझे फिर कि जॉब एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें आप भूखे रह नहीं सकते पर कभी तरक्की कर नहीं सकते। और इसी बात के मद्देनज़र मैंने ढूंढना शुरू किया कोई एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो मुझे एक्स्ट्रा इनकम दे सके। And I am thankful to the person Mister J K Gupta. Unfortunately आज वो हमारे साथ नहीं है, बट यस वर्ष दो हज़ार चार में वो मेरे लिए एक देवता के रूप में सामने आए। उन्होंने मुझे forever के मार्केटिंग प्लान के बारे में बताया, तो देखा, मुझे समझ में आ गया कि ये वो प्लेटफॉर्म है जिसकी मुझे तलाश थी। यहाँ मैंने धीरे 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 अपने रास्तों पे चलना शुरू किया, धीरे धीरे सक्सेस की तरफ बढ़ना शुरू किया। अगले छः महीने में मैनेजर हो गया। तो मुझे एक बात समझ में आ गई, तरक्की यहीं मिलने वाली है। वर्ष दो हज़ार सोलह में जब मैंने इनकम्स का आकलन किया तो मुझे लगा कि यार एक तरफ मुझे विभाग से करीब दस लाख रुपए सालाना सैलरी मिलती थी, लेकिन उस साल की मेरी I T R जो forever के बदौलत थी वो करीब थर्टी फोर लैक्स की थी। तो मैंने डिसीजन लिया किसी और को मौका देते हैं सरकारी नौकरी करने का, और मैंने क्विट किया।
और मैं वर्ष दो हज़ार सत्रह जनवरी से फुल टाइम आज इस बिजनेस को बिल्ड कर रहा हूँ। इस व्यापार में मुझे वो सब चीज़ें मिली, चाहे मैं इंटरनेशनल ट्रेवल की बात करूँ, चाहे मैं एक अच्छे हेल्थ की बात करूँ, चाहे मैं एक अच्छी फैमिली लाइफ की बात करूँ, चाहे अच्छे मकान की बात करूँ, माने एक हर वो चीज़ जो मनुष्य, एक आम आदमी अपने जीवन में कल्पना कर सकता है, वो इस प्लेटफॉर्म से मुझे मिली है। अभी हाल ही में ऐसी बीमारी ने दस्तक दी जिसने पूरी दुनिया को रोक दिया। हम लोग भी बड़ा सोच रहे थे कि कैसे होगा। Thanks to forever के प्रोडक्ट्स, जिनकी वजह से हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बहुत अच्छा रहा, and thanks to the marketing plan and the flexibility of the marketing plan कि हम लोगों ने कोविड के उस दौर में डिजिटल प्लेटफॉर्म का सहारा लेकर के अपने बिजनेस को कंटिन्यू रखा, जिसका रिजल्ट ये रहा कि हमारे चेक्स नहीं रुके, जिसका रिजल्ट ये रहा कि हमारे इनकम्स नहीं रुके, जिसका रिजल्ट ये रहा कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज सफ़र कर गई, लेकिन forever में इनफैक्ट और ग्रोथ होती चली गई। क्यों? क्योंकि हर किसी व्यक्ति को दो तरह की चीज़ें ऐसे दौर में चाहिए थी, एक अच्छा स्वास्थ्य और एक अच्छा साधन। स्वास्थ्य forever के प्रोडक्ट्स की वजह से मिला और साधन forever के मार्केटिंग प्लान ने दिया। आज हम इस डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके अपने बिजनेस को और ज़्यादा ऊंचा और ज़्यादा बड़ा बना रहे हैं। मुझे सपने देखना अच्छा लगता है, मुझे लोगों को सपने दिखाना अच्छा लगता है और उन्हें पूरा करने में उनकी हेल्प करना अच्छा लगता है। मैं हूं सपनों का सौदागर, मैं हूं forever.